हेलो डियर फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं model paper one English subject का जो आपका 27 तारीख को एग्जाम होने वाला है, उसके लिए हम मॉडल पेपर यहाँ पे देख रहे हैं, ठीक है। तो आपका 27 तारीख को जो एग्जाम होगा उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इसमें मिलेंगे और सारे के सारे क्वेश्चंस को मैं हिंदी में आपको समझाऊंगा ताकि आप लोगों को पूरा पेपर समझ में आ जाए। और जब आपको पेपर समझ में आ जाएगा तो उसके बाद में क्या है, आपका एग्जाम भी बहुत बढ़िया होने वाला है। तो ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर लेना। चलिए पहले इस क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन पूछा है, who were killed in the incident, यानी कि घटना में कौन मारे गए। तो यहाँ पे ऑप्शंस दिए गए हैं। तो यहाँ पे पूछ बोला गया ऑप्शन में कि हिज टू चिल्ड्रेन, उसके दो बच्चे, या फिर चिल्ड्रंस मदर, बच्चों की माँ, या फिर मदर्स ब्रदर यानी कि माँ का भाई, या ऑल ऑफ देम यानी कि उनमें से सभी। तो यहाँ पे जो आंसर हो जाएगा इनमें से सभी मारे गए थे। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका, मतलब यहाँ चौथा ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये चौथा ऑप्शन आपको करेक्ट करना है। ध्यान रखना है कि घटना में कौन मारे गए थे, तो सभी मारे गए थे। जो ये ऑप्शन आएंगे तो सभी मारे गए थे, ठीक है। इसके बाद आते हैं दूसरे क्वेश्चन पे। तो यहाँ पे how did Tilly become aware of the upcoming calamity, तो यहाँ पर जो पूछा गया है टिल्ली को आने वाली आपदा के बारे में कैसे पता चला। तो टिल्ली को इस जो आने वाली आपदा थी उसके बारे में कैसे पता चला, तो क्या आंसर हो जाएगा, बिल्कुल सही, इसका आंसर हो जाएगा वीडियो ऑन सुनामी से। तो यहाँ पर जो है आपका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, यानी कि आप क्या लिखेंगे आंसर, तो सुनामी पर जो वीडियो था उसके द्वारा। उसके बाद में तीसरा जो क्वेश्चन है, who was saved with Igneous, तो यहाँ पे पूछा है इग्नियस के साथ किसको बचाया गया था। तो क्या आंसर हो जाएगा, इग्नियस के साथ में जो है थ्री अदर चिल्ड्रेन यानी कि तीन अन्य बच्चों को बचाया गया था। तो यहाँ पे जो है सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बड़े ध्यान से समझना, मैं हिंदी में समझा रहा हूँ ताकि आपको समस्या ना हो। इसके बाद में चौथा जो क्वेश्चन है, जनवरी 25 1915 वाज डेट ऑन विच, यानी जनवरी 25 1915 की ये तिथि क्या थी, जिस दिन क्या था। तो यहाँ पे ये पूछा है उस दिन क्या था, 25 जनवरी 1915 की वह तारीख जिस दिन क्या था, मतलब जिस दिन ये इसमें से क्या था, ठीक है। तो आपको क्या आंसर हो जाएगा, फोर्थ क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, तो आंसर हो जाएगा आपका इस दिन क्या था, तो आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा Jim's letter came to Connie. तो बी ऑप्शन जो है इसका करेक्ट हो जाएगा, सेकंड वाला जो है ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा चौथे क्वेश्चन में। तो यहाँ पे क्या है कि जो है आपका आंसर हो जाएगा जिम का पत्र कोनी के पास आया था, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आंसर हो जाएगा, जिम का पत्र कोनी के पास आया था जनवरी 25 1915 को। अब आते हैं हम पांचवें क्वेश्चन पे। थोड़ा सा ध्यान रख के समझ लेना, सारे आंसर समझ में आ जाएंगे इस वीडियो को देख रहे हो तो। According to Jim a Christmas morning should be, तो यहाँ पूछा गया है कि जिम के अनुसार क्रिसमस की सुबह होनी चाहिए, तो कैसी होनी चाहिए। तो पांचवें का आंसर क्या जाएगा, कोल्ड एंड फ्रॉस्टी। कैसी होनी चाहिए, ठंडा और बिल्कुल बर्फ जमा देने वाली। तो यहाँ पर जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ये ध्यान रखना है आपको, पहला ऑप्शन जो पांचवें का करेक्ट हो जाएगा। आते हैं छठे क्वेश्चन की तरफ। छठा जो क्वेश्चन है, but the truth I am ashamed to say it that Fritz began it in the above sentence Fritz refer to. तो इसमें क्या पूछा गया, लेकिन सच्चाई, यहाँ पे बट द ट्रूथ, ठीक है, लेकिन सच्चाई है कि मुझे I am ashamed, मुझे ये कहते हुए शर्म आ रही है कि फ्रिज ने, ने इसे शुरू किया। तो फ्रिज जो है यहाँ पर इस सेंटेंस में फ्रिज किसके लिए बोला गया है, तो आपका क्या आंसर हो जाएगा सिक्स्थ का, तो आंसर हो जाएगा द जर्मन सोल्जर्स के बारे में, ठीक है, तो जर्मन सैनिक के बारे में। तो यहाँ पे जो है ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आते हैं सातवें क्वेश्चन पे। सातवां जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है मेघना saved herself from tsunami by, तो मेघना ने जो है, अ, सुनामी से खुद को कैसे बचाया, ये आंसर आपको बताना है। तो क्या आंसर हो जाएगा सातवें का, तो आंसर हो जाएगा holding on to a wooden door. तो यहाँ पे जो आंसर हो जाएगा वो क्या है, लकड़ी के दरवाजे को पकड़ करके। तो बी ऑप्शन जो है इसका करेक्ट हो जाएगा सातवें क्वेश्चन का। अब आते हैं आठवें क्वेश्चन पे। आठवां जो क्वेश्चन इसमें पूछेगा tsunami wave were triggered by a massive earthquake. तो यहाँ पे क्या बोला गया, सुनामी की लहरें एक बड़े भूकंप से उत्पन्न हुई, ठीक है ना। तो कहाँ पे ये आपको बताना है। तो यहाँ पे क्या दोबारा बोलूँ, सुनामी की लहरें एक बड़े भूकंप से उत्पन्न हुई थी, तो कहाँ हुई थी ये, तो आंसर क्या हो जाएगा ऑफ नॉर्थन सु-, अ, सुमात्रा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा जो है आपका आंसर हो जाएगा उत्तरी सुमात्रा से, ठीक है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन जो आठवें का करेक्ट हो जाएगा। अब आते हैं हम नेक्स्ट नाइन्थ क्वेश्चन पे। नाइन्थ क्वेश्चन की बात करेंगे हम, और यहाँ पूछा गया Parimal Ghosh was successful in making Bipin Babu. तो पिरमल घोष जो है वो सफल हुए थे बिपिन बाबू को क्या बनाने में, तो यहाँ पर जो है क्या आंसर हो जाएगा इसका, नौवे का आंसर क्या हो जाएगा सही सही, तो think that there might be something wrong with his mind. तो इसका हिंदी में क्या बोलूँ मैं, तो उन्होंने सोचा कि उसके दिमाग में कुछ गड़बड़ हो सकती है। तो यहाँ पे क्या आंसर आ जाएगा नाइन्थ का, सेकंड वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो पिरमल बाबू क्या, बिपिन बाबू को क्या बनाने में सफल हुए, तो उन्होंने सोचा कि उसके दिमाग में कुछ गड़बड़ हो सकती है या गड़बड़ी हो सकती है। तो सेकंड ऑप्शन जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। अब आते हैं दसवें क्वेश्चन पे। दसवां जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया the rose suffers under the British rule were. तो यहाँ पे जो है ब्रिटिश शासन के तहत सबसे ज़्यादा पीड़ित थे, तो यहाँ पे क्या आंसर हो जाएगा, तो आंसर हो जाएगा the poor farmers and artisans. तो यहाँ पर जो है वो गरीब किसान और कारीगर जो थे वो सबसे ज़्यादा पीड़ित थे। तो यहाँ पर जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ग्यारहवां जो क्वेश्चन है इसमें पूछा in the early nineteenth century Raja Ram Mohan Roy was. तो यहाँ पे पूछा गया है कि उन्नीसवीं शताब्दी की शुरुआत में राजा राम मोहन राय जो थे तो क्या थे, तो यहाँ पे क्या आंसर हो जाएगा आपका इलेवेंथ क्वेश्चन का, तो यहाँ आंसर हो जाएगा एन इम्पोर्टेंट रिफॉर्मर। तो वह जो है एक मह-, महत्वपूर्ण या महत्वपूर्ण, अ, सुधारक थे। रिफॉर्मर मतलब सुधारक होता है, तो बहुत ही महत्वपूर्ण सुधारक। यहाँ पे बी ऑप्शन जो है इसका सेकंड वाला ऑप्शन ग्यारहवें में करेक्ट हो जाएगा। अब आते हैं बारह नंबर क्वेश्चन पे। The business community welcomed the British because. तो यहाँ पे क्या पूछा गया है, तो यहाँ पूछा गया है आपसे कि जो व्यापारी समुदाय, बिजनेस कम्युनिटी मतलब व्यापारिक समुदाय जो है, उन्होंने अंग्रेजों का स्वागत किया क्यों की? तो इसका क्या आंसर हो जाएगा, क्यों किया? तो आपका बारहवें का आंसर हो जाएगा the British ruled had brought a degree of peace. तो यहाँ पे जो आंसर हो जाएगा, ब्रिटिश शासन ने शांति की एक डिग्री जो है स्थापित की या लाई। तो यहाँ पे सी ऑप्शन जो है इसका करेक्ट हो जाएगा, इसलिए उसका स्वागत किया, तो सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आते हैं तेरह नंबर क्वेश्चन पे। तेरह नंबर क्वेश्चन है, Chunni Lal came to visit Bipin Babu again and again because. तो चुन्नी लाल जो है बार बार बिपिन बाबू से मिलने क्यों आया या आया क्यों की? तो यहाँ पे थर्टीन का क्या आंसर हो जाएगा, थर्टीन का आंसर हो जाएगा he wanted him to help him get a job. तो वो इसलिए मिलने चाहते थे या वह चाहता था कि वह उसे नौकरी पाने या दिलाने में मदद करें। तो यहाँ पे जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब आते हैं हम चौदह नंबर क्वेश्चन पे। चौदह नंबर जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है while climbing the mountains the climbers get inspiration from. तो यहाँ पे पूछा गया है पर्वतों पर चढ़ते समय पर्वतरोहियों को प्रेरणा किससे मिलती है? तो क्या आंसर हो जाएगा चौदहवें में आपका फोर्टीन नंबर का जो आंसर हो जाएगा ईच अदर से, यानी कि एक दूसरे से। तो डी ऑप्शन जो इसमें करेक्ट हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद पंद्रह नंबर जो क्वेश्चन है under regulation third of the British rulers. तो यहाँ पे जो पूछा गया है ब्रिटिश शासकों के जो है नियम तीन के तहत क्या होगा, इसमें से ऑप्शन ये आपको बताना है। तो पंद्रहवें का जो आंसर हो जाएगा वो कौन सा सही आपको लग रहा है, इसमें से आपको भी अपने आप को पहले सोचो कि आप सही जानते हो नहीं जानते हो। मैं तो आंसर बता रहा हूँ लेकिन आप खुद भी सोचा करो। तो आंसर हो जाएगा Indians could be jailed without trial in court, यानी कि जो है भारतीयों को अदालत में मुकदमे के बिना ही जेल जो है भेज दिया जाएगा। ये उसका थर्ड रेगुलेशन या थर्ड नियम के अनुसार ब्रिटिश का जो नया नियम था उसके अनुसार ये माना जाता था या ये चीज़ मानी गई थी। तो डी ऑप्शन जो इसमें करेक्ट हो जाएगा कि बिना जस्टिस के, बिना न्याय के जो है उनको सीधा सीधा जो है अदालत के बिना ही जेल भेज दिया जाता था। अब इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में एक छोटा सा पैराग्राफ दिया गया है, अगर आप इस पैराग्राफ को देखते हैं तो आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। पैराग्राफ को सीखिए, पढ़िए, ताकि आप आगे आपको बहुत सारे छोटे-छोटे पैराग्राफ है, आप जब नाइन्थ में जाओगे तो इससे बड़े मिलेंगे, टेंथ में जाओगे तो और भी बड़े मिलेंगे, इलेवेंथ में जाओगे तो उससे भी बड़े मिलेंगे। पैराग्राफ की साइज़ बढ़ती जाएगी, ध्यान रखना है। तो पैराग्राफ रीड करना, पढ़ना आपको सीखना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे जो है हम उसकी बात करते हैं, पेनी टर्न्ड हिज हेड. तो यहाँ पे क्या है कि पेनी ने सिर घुमाया, टर्न मतलब सिर घुमाया। जॉडी स्टूड बिसाइड हिम, और जो जॉडी था उसके पास खड़ा था, बिसाइड हिम मतलब उसके पास या उसके पीछे, ठीक है। The fawn clutches hard against him, और यहाँ पर जो है फॉन उसके खिलाफ जोर से जकड़ा हुआ था। और it seemed to Penny that the boy eyes were as bright as fawn's. तो यहाँ पर जो है पेनी को ऐसा लग रहा था कि लड़के की आंखें फॉन की तरह ही जो है चमकीली थीं।
और I am glad for glad you found him, और जो है उसने कहा मैं खुश हूँ कि तुमने उसे पाया या तुमने उसे खोज निकाला। तो यहाँ पर जो है इस तरह का ये दो लाइनों का जो पैसेज छोटा सा दिया गया है जिसको मैंने आपको हिंदी में बताया। अब इससे जो क्वेश्चन पूछे गए उसके आंसर भी बताऊंगा, चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, थोड़ा सा समझ के सीखना। यहाँ पे हु वाज पैनी, तो यहाँ पे पैनी के बारे में पूछा गया, पैनी कौन था भैया, तो पैनी कौन था, तो पैनी जो है ये जोडी के पिता थे। तो यहाँ पे क्या आंसर आ जाएगा, पैनी वाज जोडीज फादर। तो यहाँ पे क्या आंसर हो जाएगा, पैनी कौन था, पैनी जो है जोडी के फादर थे। इसके बाद सत्रह number, was Penny pleased to see the fawn why, तो यहाँ पे पूछा गया है क्या पैनी फॉन को देख करके खुश हुआ था, अगर खुश हुआ था तो क्यों, वाई भी लिखा है साथ में, तो हम दोनों बताएंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे सबसे पहले क्या वो खुश हुआ था, तो यस, अब क्यों हुआ था, तो अब आप जो है हम आगे इसका आंसर देंगे। तो यहाँ पे देखिए, हाँ वो खुश हुआ था, Penny was pleased to see fawn, हाँ पैनी जो है फॉन को देख करके प्रसन्न हुआ। Penny love his son Jody, क्योंकि पैनी जो है अपने बेटे से प्यार करता था या <clears throat> बहुत ही प्यार करता था। Jody was unhappily without the fawn, और जो है जोडी जो है ना वो फ़ोन के बिना दुखी हो जाता था, अनहैप्पी था उसके बिना। और now that the fawn had been found, और जब की या फिर अब की जो यहाँ पर लिखा है the fawn had been found Jody was happy, तो जो है कि फ़ोन मिल गया था इसीलिए जोडी जो है हैप्पी था। और Jody's happiness was the happiness of Penny, और जोडी की खुशी ही पैनी की खुशी थी। ठीक है, तो इस तरह से आप लिख सकते हो, हिंदी में समझाया, अब आपको आसानी से समझ में आ जाएगा ना कैसे लिखना है। अब आते हैं नेक्स्ट, इसमें क्या पूछा देखिए, इसी पैसेज में से क्या पूछा, find the word in the passage which means gripped. Gripped का मतलब क्या होता है, ग्रिपेड मतलब पकड़ा हुआ, जकड़ा हुआ है ना, तो क्लचेज जो होता है, क्लच जो है ये भी आपका पकड़ा हुआ जकड़ा हुआ होता है, तो दोनों ही एक ही वर्ड है। ठीक है, इसमें आपसे क्या पूछा है, सेम मीनिंग पूछा है। ठीक है, find the word which means same meaning पूछा है। ठीक है, अट्ठारह नंबर का आंसर ये हो जाएगा। अब हम जो है यहाँ पे फिर से एक पैसेज दिया गया है, यहाँ पे देखिए the fawn started after him, तो यहाँ पे क्या दिया गया है, फॉन उसके पीछे घूरता रहा और यहाँ पर जो है he came back to it and stalked it and walk away again. तो यहाँ पर जो है वह उसके पास आया और उसको उसे सहलाया और फिर चला गया। ठीक है, स्टॉक्ड उसको सहलाया और चला गया। It looked at few wobbling steps toward him and cried piteously. तो यहाँ पर जो है उसकी ओर उसने कुछ डगमा डगमा डगमगाते, यानी कि बॉबलिंग मतलब जो है डगमगाते, जो नहीं चलते हुए डगमगा जाता है, तो डगमग डगमगाते हुए कदम उठाए उसकी तरफ। ठीक है, तो उसकी तरफ उसने कुछ डगमगाते हुए कदम उठाए और दयनीय रूप से जो है वो रोया। पीटीएसली मतलब बहुत दयनीय, बहुत ही दयनीय, दयनीय मतलब दयालुता भरा जो है ना, उस उस तरह से वो रोया। It was willing.
टू फॉलो हिम, तो यहाँ पर जो है क्या लिखा गया है कि उसके पीछे चलने को वो तैयार था, मतलब उसका विल था, विल सोच रहा था, उसकी इच्छा थी कि वो उसके पीछे चलेगा। और it belong, belong to him, और जो है यह उसका ही था, यानी कि वह सोच रहा था कि यह उसका था। इट वाज हिज ओन, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो है वो उसके, उसका ही था, वो, वो उसको जो है उसका अपना था। और he was light headed with his joy, तो यहाँ पर जो है लिखा गया है कि वह अपने आनंद से हल्का फुल्का हो गया था या था, ठीक है। तो इस तरह से इसका जो है थोड़ा सा हिंदी आपको समझ लेना है। अब देखते हैं इससे क्या क्वेश्चन पूछे गए हैं। सबसे पहला, द फोन स्टार्टेड आफ्टर, तो 19वें नंबर का क्वेश्चन का आंसर हम जो है बताएंगे। तो यहाँ पर चलिए शुरू करते हैं 19वें नंबर के आंसर से। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, तो आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका द फोन स्टार्टेड आफ्टर, तो फोन जो है किसके बाद स्टार्ट हुआ ये आपसे पूछा गया है। तो क्या आंसर लिखेंगे हम इसमें, जोडी के बाद स्टार्ट हुआ। तो फोन स्टार्टेड आफ्टर, तो फोन किसके बाद स्टार्ट हुआ, जोडी के बाद। तो यहाँ पे जो सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, सही है, समझ में आ गया आपको। 19वें क्वेश्चन का आंसर जो है जोडी हो जाएगा। इसके बाद जो है 20वां क्वेश्चन पूछा गया है, he was light headed with joy as he felt that, तो उसने क्या फेल्ट किया, अभी अभी हमने पैसेज में पढ़ा। तो 20वें क्वेश्चन का क्या आंसर हो जाएगा, तो इसमें जो है वह प्रसन्नता के साथ हल्का फुल्का था क्योंकि उसने क्या महसूस किया था, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, आंसर हो जाएगा the the phone was really his, वो फ़ोन उसी का था, यानी कि फ़ोन जो है वास्तव में उसी का था। तो डी ऑप्शन जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। अब आते हैं हम नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं। अब जो है आपका इंस्ट्रक्शन के हिसाब से यहाँ पे जो बोला जाएगा उसी के हिसाब से आपको आंसर्स देने हैं। तो यहाँ पहला जो क्वेश्चन अगर हम देखते हैं, अरेंज करना है मीनिंगफुल सेंटेंस बनाने में, तो पहले लिखा है going are to the market, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिखा है, तो लिखा गया है कि इसको मिला करके एक सीधा सीधा सही सही वर्ड बनाइए। तो जब इसको आप जोड़ोगे, देखो जोड़ना तो आपको स्कूल में बच्चों ने, टीचर ने अच्छे तरीके से सिखाया होगा, फिर भी कुछ बच्चों को समझ में नहीं आता। तो कभी भी जब ये देखिए जोड़ोगे तो आपको सबसे पहले सब्जेक्ट हेल्पिंग वर्ब का ध्यान रखना पड़ता है, ठीक है ना। ये सब चीज़ें पता होनी चाहिए तभी जाके ये लाइन बनती है। तो आपको तो पता ही होगा, आप लोग आसानी से बना पाओगे, इतने हार्ड वर्ड नहीं है, बस आपको सोचना है कि कौन सी चीज़ कहाँ पर जाएगी तो वो एक मीनिंगफुल सेंटेंस बनेगा। तो यहाँ पे आ जाएगा they are going to market, ठीक है। तो they are going to market, तो वे बाजार जा रहे हैं, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। इस तरह से हमने इसको जोड़ा सही आंकड़ों को, हमें को गोइंग कहाँ लगाना है, दे पहले आएगा तो दे हमने पहले उठाया, आर उसके बाद आएगा तो दे के बाद में हेल्पिंग वर्ब आ जाएगी। अब वो गोइंग जा रहे हैं, जा कहाँ रहे हैं, तो गोइंग जा रहे हैं, जो गोइंग तो है कहाँ पे, तो टू जा मार्केट, तो टू मार्केट। तो ये सिंपल सा they are going to market, बस इतना सा लिखना। चौथा क्वेश्चन है गर्ल्स ए सॉन्ग।
In the singing room are, तो यहाँ पर इसको भी अरेंज करेंगे तो girls are singing a song in the room. तो यहाँ पे क्या आंसर हो जाएगा कि जो है आप इसको हिंदी में ट्रांसलेट करेंगे तो क्या हो जाएगा, लड़कियाँ कमरे में गाना गा रही हैं। इसके बाद में आपका नेक्स्ट है was child flying kite a the, तो यहाँ पर जो हो जाएगा the, the child was flying a kite. तो यहाँ पे क्या हमारा हो जाएगा, बच्चा जो है पतंग उड़ा रहा था, वाज है ना तो यहाँ पे था आ जाएगा, ठीक है, तो बच्चा पतंग उड़ा रहा था। अब इसके बाद में आते हैं यहाँ पर जो क्वेश्चंस दिए फिलअप्स करने हैं आपको, ऑप्शंस दिए जाएंगे इस तरह से, जो ऑप्शंस आपको दिख रहे हैं ऑप्शन मिलेंगे आपको और फिलअप्स आपको करने होंगे। बहुत इजी इजी क्वेश्चंस आएंगे। I decided to go to beach dash walk along the sea shore. तो यहाँ पर जो है, यहाँ पे क्या बोला कि जो है आंसर आप क्या समझोगे, यहाँ पे क्या बोला इसने, तो इसने बोला है कि I decided to go to beach, तो मैंने जो है समुद्र तट जाने का निश्चय किया, एंड, एंड आ जाएगा यहाँ पे, और because but नहीं आएगा, लेकिन थोड़ी आएगा, क्योंकि थोड़ी आएगा। मैंने बीच यानी कि क्या है, बीच को क्या बोलते हैं हम हिंदी में, तो हम बोलते हैं समुद्र के किनारे या तट पर जो है मैंने बीच तट पर जाने का निश्चय किया, डिसाइडेड मतलब निश्चय किया, एंड और walk along the sea shore, और क्या कि समुद्र के किनारे चलने का फैसला किया, ठीक है। तो इस तरह से ये वर्ड पूरा मिलेगा। तो यहाँ पे एंड आ जाएगा, सिंपल है। आई गो टू स्कूल, हम मैं स्कूल जा, गो टू स्कूल जाता हूँ because I want to study, क्योंकि मैं पढ़ना चाहता हूँ, तो क्योंकि आ गया यहाँ पे, तो क्योंकि मैं क्या आ जाएगा, because आ जाएगा। ही वर्कड वेरी हार्ड, वो उस, उन्होंने या उसने बहुत मेहनत की, बट अब यहाँ पे लेकिन कुडंट सक्सीड, लेकिन उसने बहुत मेहनत की लेकिन क्या हुआ, वो सफल नहीं हो सका या आप वो नहीं सफल हो सके, इस तरह से भी बता सकते हैं। तो यहाँ पे बट आएगा। तो इस तरह से तीनों के आंसर्स जो है आपको इनमें से देख के ही भरने हैं। अब आते हैं हम नेक्स्ट, मीनिंगफुल सेंटेंस बनाने हैं इन वर्ड्स को यूज़ करके, यानी कि आप अपनी मर्जी से कोई भी सेंटेंस बना सकते, कोई भी। ये तो मैंने अपनी मर्जी से लिखा है ना, आप अपनी मर्जी से ही की जगह सी डाल सकते हो, ठीक है। तो आपकी मर्जी है कि आप क्या लिखते हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि आप क्या लिखना चाहते हैं। ज़रूरी नहीं है कि मैंने क्या लिखा है, आप क्या लिखेंगे वो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है इसमें क्या बोला है कि make meaningful sentence using the following, यानी कि निम्नलिखित शब्दों का प्रयोग करके अर्थपूर्ण, अर्थपूर्ण वाक्य बनाइए। ये तो शब्द हैं, यहाँ पे वर्ड्स दिए गए हैं छोटे-छोटे, लेकिन आपको बनाना है वाक्य। वाक्य होता है जो कई शब्दों से मिलकर बनता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ही सेल्डम लॉफ्ट, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, आंसर क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही सही। तो यहाँ पे जो आंसर हो जाएगा, हम क्या लिख सकते हैं इसको कि वो जो है सेल्डम, ही सेल्डम लॉफ्ट। तो ये आप आसानी से, तो कह सकते हो आप सेल्डम लॉफ्ड हो गया, या फिर आप बोल सकते हो सेल्डम डॉग्स या बार्किंग डॉग्स सेल्डम बाइट। आपने सुना है वो भौंकने वाले कुत्ते काटते नहीं हैं, ऐसा कुछ कहावत है, आपको हिंदी में याद होगा। तो बार्किंग डॉग सेल्डम बाइट, ठीक है ना, तो इस तरह से आप बोल सकते हो। तो ही सेल्डम लॉफ्ड बहुत सिंपल सा है, ये भी आप लिख सकते हो, ही सेल्डम लॉफ्ड या फिर सी सेल्डम लॉफ्ड, इस तरह से आप लिख सकते हो। हार्ड आप जो है आराम से बता सकते हो। A faithful friend is hard to find, यानी कि एक जो है ईमानदार दोस्त या वफादार दोस्त का मिलना मुश्किल होता है। और यहाँ पे हम ये भी कह सकते हैं कि it is very hard to pull, मतलब इसको उठाना बहुत हार्ड है, मुश्किल है। इस तरह से it is very hard to pull. और भी हम बहुत कुछ देखते हैं, it is very hard to broke, है ना, ये तोड़ने में बहुत ही मतलब कठोर है। इस तरह से आप कोई भी वर्ड अपनी मर्जी से बना सकते हैं, ठीक है। आपको ज़रूरी नहीं कि यहाँ पे जो वर्ड दिए हैं इनको रटना है, नहीं रटना। अगर आपको नहीं आता है समझ में तो समझिए, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि ना वर्ड आपको सेम टू सेम मिले, सर वर्ड कुछ भी मिल सकता है। और वेरी, अगर वेरी लगा के हमें आंसर बनाना है तो वेरी से हम he is very poor person, he is poor person, he is very poor man, और he is very weak man, he is very nice man, इस तरह से आप बहुत सारे लिखा सकते हैं। देयर, और तो देयर से लिखे there is a will, there is a way, ऐसे लिखते हैं। या फिर there is a cow, once upon a time there was a cow, इस तरह लिख सकते हो। तो हर चीज़ आप अपनी मर्जी से इस टाइप के सेंटेंस को अपनी मर्जी से कोई भी सेंटेंस बनाना, सेंटेंस का मीनिंग बिल्कुल सही निकलना चाहिए। अगर उसमें आपने इज़ आर एम सही प्रयोग नहीं किया या फिर कुछ भी गड़बड़ किया तो नंबर कट जाएंगे, तो ये ध्यान रखना, ठीक है। तो इस तरह से आपको वर्ड्स बनाने हैं। यहाँ पे जो लिखा है वर्ड्स मैं इसलिए नहीं बता रहा हूँ, मैं आपको एक हिंट दे रहा हूँ कि कुछ भी आप बना सकते हो, जरूरी नहीं है कि यही चीज़ आप बनाओगे, ठीक है। और वर्ड्स कुछ भी आए बनाना बहुत आसान होता है। इसके बाद तेरह नंबर क्वेश्चन पे, तो यहाँ पे है how did Connie MacPherson think her visitor was. तो यहाँ पर जो है आपने पूछा क्या गया है ये समझिए पहले तो। तो यहाँ पर जो है क्या पूछा गया है ये समझना बहुत ज़रूरी है। तो कॉनी मैक सर्न मैक्सर्न ने जो है अपने आगंतुक को कैसा माना, ठीक है ना। तो उसने अपने आगंतुक मतलब अतिथि बोल सकते हो, ठीक है ना। तो यहाँ पे बोला गया कॉनी कॉनी मैकफर्सन ने अपने अतिथि को कैसा माना। तो यहाँ पर जो है Connie thought that the visitor was her own husband Jim Capperson, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो है कोनी ने क्या सोचा, तो कोनी ने सोचा कि आगंतुक या जो अतिथि है वह उसका अपना पति है, और उस वो पति था और जिसका नाम क्या था, जिम मैकरफर्सन, ठीक है ना। तो ये थोड़ा सा स्पेलिंग थोड़ा सा याद कर लेना, ठीक है ना, स्पेलिंग में ही दिक्कत होती है, बाकी कुछ नहीं होता।
अगला जो चौदह नंबर क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया what is your opinion of the ants principle, यानी कि चींटी के सिद्धांतों के बारे में आपकी क्या राय है। तो यहाँ पे the ants principle are strong, तो यहाँ पे क्या है कि चींटी के सिद्धांत जो है बहुत मजबूत है। It teaches everyone to prepare for the rainy day and not depend upon others for help. इसने बोला, मतलब चींटी कहती है कि यह सबको जो यहाँ पर सभी को जो है बरसात के लिए तैयार रहना सिखाती है, या फिर बोल सकती है it teaches, यानी कि ये जो है चींटियाँ ये बरसात के लिए सभी को तैयार रहना सिखाती हैं और मदद के लिए दूसरों पर निर्भर नहीं रहना भी सिखाती हैं। इसके बाद है आपका पंद्रह question, what were what were the warning signs that both Tilly and her mother saw. तो यहाँ पर जो कुछ टिल्ली और उसकी माँ दोनों ने कौन सी चेतावनी का संकेत देखा। तो यहाँ पे the warning sign that both saw were the water was swelling and beach was getting smaller and smaller and the sea was slowly rising and started to form bubble and form whirlpools. Whirlpools जानते हो ना आप, आपको तो रेफ्रिजरेटर भी होगा आपके घर में वर्लपूल का, है ना। चलिए मैं इसको हिंदी में बता देता हूँ ताकि आपको समझ में आए। तो टिल्ली और उसकी माँ दोनों को चेतावनी का संकेत मतलब कैसे मिला या फिर उन्होंने कैसे देखा, तो यहाँ पे जो हो जाएगा आपका क्या आंसर हो जाएगा, तो चेतावनी के संकेत जो है उसको उसने कैसे देखा, तो चेतावनी के संकेत यह है कि बोथ सॉ, यानी कि दोनों ने जो है आ, आ, क्या देखा, उन्होंने देखा कि were the water was swelling and the beach was getting smaller and smaller, कि जो है क्या हो रहा था कि जो पानी है वो जो है क्या हो रहा था, वो बढ़ता जा रहा था, मतलब बहुत ज़्यादा मोटा सूज, ऐसा लग रहा था कि सूज रहा है, बहुत ज़्यादा हो रहा था। और जो तट है, जो बीच है ना, वो छोटे से छोटा होते जा रहा था, धीरे धीरे स्लोली स्लोली राइजिंग, और जो है समुद्र का पानी जो है धीरे धीरे बढ़ रहा था। Started form bubble and whirlpool, और जो है उसने जो है देखा कि ये धीरे धीरे बुलबुले बनाने लगा और भंवर बनाने लगा। वर्लपूल क्या होता है, भंवर जो नहीं होते अपने गोल गोल पानी घूमता रहता है एक जगह पे, तो ये वर्लपूल होता है ना। तो इस तरह से आप इसका आंसर लिख दोगे, ठीक है। अब अगला सोलहवां क्वेश्चन है, how did the East India Company subdue the Indian princes. तो यहाँ पर जो है क्या आंसर हो जाएगा इसका, पहले तो क्वेश्चन को ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारतीय राजकुमारों को कैसे वश में किया, तो यहाँ पे जो आंसर हो जाएगा भारतीय राजकुमारों ने कैसे वश में किया, तो the East India Company subdued the Indian prince through their policy of divide and rule. तो उन्होंने जो है ईस्ट इंडिया कंपनी ने फूट डालो और राज करो की नीति के द्वारा जो है राजकुमारों को अपने वश में कर लिया था। First they extended support to the Indian kings and then later took over their kingdom. सबसे पहले उन्होंने जो है भारतीय राजाओं को समर्थन दिया और बाद में जो है उनका सब कुछ ले लिया या उनका राज्य ले लिया। इस तरह से जो है किंगडम जो है राज्य है, तो इस तरह से आप ये लिख दोगे। अपने वर्ड्स भी लिख सकते हो, जरूरी नहीं है कि ये यहाँ पे जो लिखा है उसको रटो, लेकिन समझाने के लिए जो है एकदम परफेक्ट वर्ड्स है, छोटा आंसर है, इस तरह से आपको याद करना है। और who was Chunni Lal और what What did he want from Bipin Babu? तो चुन्नी लाल कौन थे और बिपिन बाबू से क्या चाहते थे? तो यहाँ पर जो है Chunni Lal was friend of Bipin Babu since their schooling. तो चुन्नी लाल जो है स्कूल से ही, स्कूलिंग मतलब बचपन, स्कूल से ही जो है बिपिन बाबू के क्या थे, वो मित्र थे। और Chunni Lal was in very bad condition and his economical condition was not good. जो है चुन्नी लाल की हालत बहुत ख़राब थी और उनकी आर्थिक स्थिति भी अच्छी नहीं थी, not good है ना। He expected Bipin Babu to arrange a job for him, और वो जो है बिपिन बाबू से वो इच्छा या उम्मीद रखते थे कि वो उनके लिए एक नौकरी की व्यवस्था करें। इसके बाद अठारहवां जो क्वेश्चन है, why is, why is adventure और which is risky also pleasurable. तो यहाँ पर जो है क्या पूछा गया है, तो यहाँ पूछा गया है कि साहसिक कार्य जो जोखिम भरा है वो आनंदिक आनंद भी होता है कैसे। तो यहाँ पर जो mountain climbing is great adventure but is also a risky, ठीक है ना। तो वही चीज़ बता दिया। तो क्योंकि पहाड़ पे चढ़ना एक रोमांच तो है, लेकिन खास खास में एक भी साथ साथ में ये जोखिम भी है। It is a great challenge and doing a challenging job it is itself a pleasurable, ठीक है ना। और जो है ये एक जोखिम जोखिम भरा या चुनौती भरा कार्य है, और चुनौती भरा कार्य जो करने में बहुत ही सुख मिलता है। प्लेजरेबल मतलब प्लेजर मतलब क्या होता है आपका कि सुखद आनंद है ना, आनंद देता है, सुखद आनंद बोल सकते हो, ठीक है। It gives immense joy to the doers. तो यहाँ पर जो है ये इससे जो है जो करता है ना, जो डोर्स मतलब जो करता है, जो करने वाला है, जैसे मैं और आप, तो उनको जो है ये अपार खुशी देता है। इमेंस, इमेंस मतलब अपार, और जॉय मतलब खुशी, अपार खुशी देता है। या फिर आप directly it's give way much joy, आप इमेंस याद नहीं होता तो इमेंस मत लिखो, मच लिख दो, much joy to the doers, ठीक है। तो इस तरह से आपका आंसर हो जाएगा। उन्नीस नंबर क्वेश्चन में पूछा गया है why was Mill Wheel afraid to leave Jody alone. तो यहाँ पर जो पूछा गया है कि मिल व्हील जो है वो जोडी को अकेला छोड़ने से क्यों डरता था। तो Jody was not that familiar to the forest, यानी कि जंगल से जो है वो अच्छी तरह से परिचित नहीं था। फैमिलियर मतलब जो है जिसको एक दूसरे को अच्छे तरह से जानते हैं, तो वो जंगल से। So Mill Wheel did not want to leave Jody alone as he was afraid that Jody could lose his way और गेट बाइटन बाई स्नैक। और इसीलिए जो है जोडी को वो अकेला नहीं छोड़ना चाहता था कि वो अपना रास्ता जो है लूज द वे, यानी कि वो अपना रास्ता भूल जाएगा और शायद उसको जो है सांप जो है काट सकता है या डंक मार देगा। बस इस तरह से आपको लिख देना है। इसके बाद जो है आपका बीसवां question, imagine you are Puneet from Jhunjhunu, write a letter to your friend describing the importance of learning English. तो यहाँ पे क्या है कि आपको बोला है कि मान लो कि आप पुनीत हो, ठीक है, और जो है आप पुनीत हो और फिर आपको क्या करना है कि एक लेटर लिखना है अपने फ्रेंड को, और फ्रेंड को लेटर लिख करके ये बताना है कि इम्पोर्टेंस ऑफ जो है इंग्लिश क्या है, ये आपको बता देना है। बस इतना सा आपको जो है सिंपल बताना है। तो देखिए अब मैं बताता हूँ आपको कैसे कैसे क्या करना है। सबसे पहले आपको समझना है, तो यहाँ पर जब लेटर लिखते हैं तो लेटर लिखने का एक तरीका होता है। लेटर लिखना हर कोई लिखेगा तो गलत हो जाएगा। लेटर लिखने का तरीका बताता हूँ क्या होता है। देखो, जब भी लेटर लिखने को बोले तो जैसे ये क्वेश्चन है तो इसमें देखो कोई भी चीज़ नहीं, बस इतना बोला है कि imagine you are Puneet from Jhunjhunu, यानी कि आप कहाँ से हो तो झुंझुनू से हो, ठीक है ना। तो जो है आपको लेटर लिखना है फ्रेंड को, तो जब आपको बोला है ना आप झुंझुनू से हो तो आप अपना एड्रेस डालोगे। जैसे कि यहाँ पे डाला है ना बाना, बाना मालीपुर और बरासत और कोल एक टो एक सौ चौबीस और ये डेट डाली है, इसके बगल में झुंझुनू लिखना भूल गया मैं, यहाँ पे झुंझुनू लिख दोगे, ठीक है। तो झुंझुनू जो भी आपको एड्रेस लिखने को बोले वो आपको लिख देना है। उसके बाद जो है आप जो है यहाँ पे एड्रेस लिख के तारीख डालोगे। यहाँ पे खाली झुंझुनू भी लिख देते, कुछ भी नहीं लिखना था, यहाँ पे केवल झुंझुनू लिख दो। मान लो मैं इसको हटा देता हूँ, यहाँ पर कन्फ्यूज़न ना हो, तो यहाँ पर जो है आप झुंझुनू, यहाँ पे देखो, यहाँ पे झुंझुनू लिख दोगे, उसके नीचे डेट डाल दोगे। उसके बाद में आप जो भी अपना नाम, अगर आपको पूछा है कि आपका कोई दोस्त का नाम दिया है, आप तो पुनीत हो, लेकिन अगर आपका दोस्त का नाम नहीं दिया है तो आप अपने दोस्त का कुछ भी नाम एज्यूम कर सकते हो और फिर उसके बाद में लेटर को आपको राइट अप करना है। तो लेटर कैसे लिखना है और क्या लिखना है मैं अभी आपको समझाता हूँ। तो यहाँ पे लिखा क्या गया है ये देखिए, your letter is just to hand, यानी कि आपका पत्र मेरे हाथ में है, इन या तुम्हारा पत्र मेरे हाथ में है। In it you have written that you are not interested in learning English, it is very disappointing. तो यहाँ पर है, इसमें लिखा है कि आपको इंग्लिश या अंग्रेजी सीखने में इंटरेस्ट यानी कि कोई दिलचस्पी नहीं है, इट इज़ वेरी डिसअपॉइंटिंग, ये बहुत निराशाजनक है। You know that English is an international language, और आप जानते हो या तुम जानते हो कि अंग्रेजी जो है एक अंतर्राष्ट्रीय भाषा है। It is the most common medium of cooperation and communication among the nations of the world. यहाँ पे यह दुनिया के देशों के बीच सहयोग और संचार का एक बहुत बड़ा माध्यम है, ठीक है। और if we wish to communicate with the people of other countries we must know English. अगर हम चाहते हैं कि हम अंतर्राष्ट्रीय, अ, जो है या हम दूसरे देशों के साथ लोगों, दूसरे देशों के लोगों के साथ बात करना चाहते हैं तो हमें अंग्रेजी का जो है ज्ञान होना बहुत ही आवश्यक है। All international seminars and discussion, discussions, discussions are held in English. जो है जितने भी अंतर्राष्ट्रीय सेमिनार और डिस्कशन होते हैं, सम्मेलन होते हैं, ये सारे सारे सम्मेलन या चर्चाएँ वो सब इंग्लिश में होती हैं। To be a doctor, good teacher और good tourist, one must have a good knowledge in English. अगर आप एक अच्छा डॉक्टर, टीचर या फिर एक टूरिस्ट बनना चाहते हैं तो आपकी इंग्लिश अच्छी होनी चाहिए। It is also necessary for higher education and for a job, good job. और ये जो है एक अच्छे, अच्छी शिक्षा या ऊँची शिक्षा के लिए और अच्छी नौकरी के लिए भी आवश्यक है। I hope you can, you can realise the importance of learning English. अब मैं समझूँगा या मुझे उम्मीद है कि आप अब, अ, इंग्लिश के महत्व को समझ चुके होंगे। No more today, more when we shall meet, give my regards to parents and you take my love, ठीक है। तो आज और नो मोर टुडे, यानी कि अब आज नहीं, more when we shall meet, और जब हम मिलेंगे तब की बात। उससे पहले, उसके अलावा जो है आप अपने पेरेंट्स को रिगार्ड दें और मेरा प्यार दें। आप चाहे तो इस लाइन को लिख सकते हैं और नहीं भी लिखेंगे तो भी चलेगा। सपोज करिए आपके लिए हैवी हो जाएगा तो इस लाइन को हटा देते हैं, तो आप जो है अब नहीं लिखेंगे, बस इतना सा पैराग्राफ लिखेंगे और your ever Puneet या फिर your friend या जो भी है भाई दिखा है तो भाई जो है आप लिख करके, ठीक है, अपना नाम जो है लिख देंगे। और झुंझुनू जो है यहाँ पे लिखा गया है गलती से बाई मिस्टेक, तो इसको झुंझुनू को यहाँ नहीं लिखना है, झुंझुनू को आपको इस डेट के ऊपर लिखना है, ठीक है। क्या लिखना है, झुंझुनू को डेट के ऊपर लिखना है, ठीक है, ध्यान रहेगा आपको। तो आसानी से आप इस लेटर में पूरे पाँच, तीन अंकों का लेटर है तो तीन अंक मिल जाएंगे, चार अंकों का लेटर होगा तो चार अंक मिल जाएंगे, ठीक है। तो इस हिसाब से आपको लिखना होता है। अब आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Write an application to the principal of your school for fee concession, यानी कि इस जो फीस माफ़ी के लिए जो है आपको एक एप्लीकेशन अपने प्रधानाचार्य को जो है लिखनी है। फीस माफ़ी या फीस कंसेशन मतलब रियायत भी होती है। तो सबसे पहले आप जो है प्रिंसिपल का लिखेंगे, फिर आप कौन से स्कूल में पढ़ते हैं वो लिख करके, और जो है अपना एड्रेस लिखने का, या अपना जो भी आप अपना कोई भी, दिल्ली ज़रूरी नहीं है आप जयपुर लिखें या फिर बीकानेर लिखें, भीलवाड़ा लिखें, आपकी मर्जी है। ये तो एड्रेस अपनी मर्जी से लिखने का होता है जब इसमें नहीं दिया हो। जब इसमें अगर दिया है कि ये, ये स्कूल है तो उस स्कूल का नाम लिखना है, सब्जेक्ट लिख देना है application for fee concession, respected sir या मैडम लिख करके फिर आप जो है अपनी बात को बताएंगे कि आपको किस लिए आप लेटर लिख रहे हो। तो most respectfully I beg to say that I am student of class eight of your school. तो पूर्ण सम्मान के साथ मैं कहना चाहता हूं कि मैं आपके विद्यालय का आठवीं कक्षा का विद्यार्थी हूं। I am unable to pay my school fee because I belong to poor family, और मैं अपनी जो है स्कूल फिक्स फीस का जो है भुगतान करने में असमर्थ हूं क्योंकि मैं एक गरीब परिवार से जो है ताल्लुक़ रखता हूं या फिर एक गरीब परिवार से हूं। और my father is a clerk in a private firm, जो मेरे पिताजी एक निजी फर्म में जो है क्लर्क हैं, और his monthly salary is पच्चीस सौ, यानी पच्चीस सौ रुपये उनका मासिक वेतन है। He has a large family to support, उनके पास जो है एक बड़ा परिवार है जिसका उन्हें सपोर्ट करना है, समर्थन करना है। I am good at studies and have good first and have stood first in class, और मैं जो है अपना जो है एक पढ़ाई में अच्छा, अच्छा हूँ, पढ़ाई में अच्छा हूँ और कक्षा में हमेशा प्रथम आता हूँ। I never remain absent from my class, और मैं कभी भी अपने जो है कक्षा से अनुपस्थित नहीं रहता। I have passion for education and I to I want to study further, और जो है मेरे अंदर जो है शिक्षा का बहुत शौक है और मैं आगे बहुत पढ़ना चाहता हूँ। I request you to kindly grant me full concession of fee, full fee concession, otherwise I shall not be able to continue my studies. तो यहाँ पर जो है मैं आपसे अनुरोध करता हूँ कृपया आप मेरे शुल्क को जो है माफ़ करें, और इस अन्यथा जो है मैं अपनी जो है पढ़ाई आगे जारी नहीं रख पाऊँगा। और यहाँ पर जो है मैं, और नीचे भी आप लिख सकते हो थैंकिंग यू और योर्स ओबीडिएंटली आपका आज्ञाकारी जो है करके आप जो है अपना नाम लिख करके, क्लास लिख करके, रोल नंबर लिख के ख़त्म कर देंगे। ये एप्लीकेशन इस तरह से लिखा जाएगा। इसके बाद जो है आपका write a short paragraph about hundred words on my favourite teacher. तो अपने फेवरेट टीचर के ऊपर जो है उनका नाम, age, teaching method of teaching, punctuality, nature, kind, कैसे हैं, प्लेयर हैं, पुअर है, स्टूडेंट है, हेल्प है, ये सब चीज़ों को मिक्स करके जो है आपको एक पैराग्राफ बनाना है। तो यहाँ पे देखिए एक पैराग्राफ छोटा सा जो है दिया गया है, जैसे कि आप मनीष सर लिख सकते हैं, गौतम सर लिख सकते हैं, कोई भी नाम आप यूज़ कर सकते हैं। Sir is tall and quite good looking, जो है वो मनीष सर हैं जो कि लंबे हैं और दिखने में काफ़ी अच्छे हैं, जिनकी उम्र जो है बत्तीस साल है। यहाँ पे लिखा है twenty two years old and very experience, और जो है वो काफ़ी अनुभवी हैं। His way of teaching is excellent, यानी कि उनके पढ़ाने का तरीका बहुत बेहतरीन है। He believes in simple living and high thinking, और जो है वो साधारण जीवन और उच्च विचार या विश्वास रखते हैं। All the students love him for his super way of teaching and honourable जो है आपका बिहेवियर। तो ऑल स्टूडेंट जो है, जितने भी छात्र हैं वो उसके छात्र जो है उनके विनम्र व्यवहार और शानदार टीचिंग नज़रिए का जो है बहुत ही ज़्यादा वो करते हैं, क्या कहते हैं, प्यार करते हैं, विनम्र उनसे मोहब्बत करते हैं। और he has an experience of nine years in education and he has done masters in mathematics. उनके पास नौ साल का जो है अनुभव है और उन्होंने मैथमेटिक्स में जो है महारत हासिल कर रखी है, या फिर बोल सकते हैं मास्टर्स कर रखा है, या फिर इसको हम हिंदी में बोलते हैं स्थान, जो आप बोल सकते हो बीएससी बीएम जैसे ना मास्टर डिग्री होती है, तो इस तरह से आप लिख दोगे। He makes the most complex of problems look simple and makes it very easy to understand for all students. वो जो है कितनी भी कठिन समस्या को जो है बहुत ही शानदार सिंपल तरीके से समझा देते हैं, जो कि सभी को समझ में आ जाता है, सभी विद्यार्थी को समझ में आता है। He has all favour he has all favourite teacher qualities in him, और जो है उनके अंदर जो है सभी एक फेवरेबल मतलब अच्छे शिक्षक के गुण जो है उनके अंदर विद्यमान हैं इस तरह से। और उसके बाद में and has an exceptional amount of patience which is one of the reason why everyone considered him as the best teacher and uh, he has an excellent command of English. तो यहाँ पर जो है दो चीज़ें बताई गई हैं इसमें कि उनके अंदर जो है धैर्य बहुत है, जिसकी वजह से जो है सभी लोगों को वो बेस्ट टीचर जो है महसूस होते हैं, या बेस्ट टीचर जो है सभी लोग उसको उनको मानते हैं।
और उसके बाद में है जो उनकी इंग्लिश भी काफ़ी अच्छी है, यानी कि इंग्लिश के ऊपर उनकी कमांड काफ़ी अच्छी है। इस तरह से आप जो है अपने लेटर को लिखते समय ध्यान मतलब जो भी पैराग्राफ लिखते हो तो अच्छे वर्ड्स यूज़ करना है। कभी भी मतलब वर्ड्स चुनते समय अपने आप को जल्दबाजी नहीं करनी है, सही लिखना है और तरीके से लिखना है, ताकि जो एग्जामिनर समझे कि हाँ बच्चे ने जो है बहुत अच्छे तरीके से लिखा है, अब इसके नंबर मैं पूरे के पूरे दे के रहूँगा। तो ये होता है एक लिखने का तरीका जो मैंने आपको समझाया। तो ज़रूरी नहीं है कि सारी लाइनें लिखो, लेकिन जितनी याद होती है उतनी अच्छे तरीके से लिखनी है। सारे लाइनें लिखने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी हमने आपको समझाने के लिए इसलिए लिखा है कि इसमें से जितनी लाइनें आपको याद होती है ना आसानी से उतनी लाइनें आप याद कर ले। <clears throat> तो यहाँ पर जो है, है बेस्ट टीचर और he has an excellent command on English. तो यहाँ पर जो है उनका जो है क्या है कि उनके पास जो है अंग्रेजी की भी जो है वो अच्छा कमांड है। और he is very discipline and punctual and ensure that he follow the these principle as well. और जो है वो बहुत अनुशासित है और समय के पाबंद है और वो जो है इन सभी सिद्धांतों का पालन करते हैं, ठीक है। उसके अलावा जो है he understand the importance of time and always come on time. और जो है वो समय के महत्व को समझते हैं और हमेशा समय पे ही आते हैं। He is very enthusiastic but, या अब यहाँ पर जो है ये स्पेलिंग आपसे याद नहीं होगी तो इसको छोड़ सकते हो आप। तो he is very he is very kind making decision on own, इस तरह से भी लिख सकते हो, या इस वर्ड्स में से इस लाइन में से जो आपको याद नहीं होती उसको छोड़ सकते हो। बाकी मैं बता देता हूँ, enthusiastic but he is not too pushy and allows us to make the decision on own. यानी कि वो जो है क्या नहीं है, तो वो जो है एक महत्वाकांक्षी जो है ना वो इतना नहीं है, ठीक है ना। तो लेकिन वह जो है बहुत, और जो पुशी मतलब जो है हमको किसी चीज़ के लिए फोर्स नहीं करते और वो बोलते हैं कि अपना डिसीजन जो खुद लो और अच्छा करो, है ना। इस तरह से आप लिखते जाओगे। He is perfectly he perfectly understands the balance between study and extra curricular activities and helps us to stay on track with both. और जो है वो जानते हैं कि स्टडी और जो है खेल कूद दोनों का आवश्यकता कितनी है और इन दोनों को जो है बैलेंस करने में हमारी मदद करते हैं। He perhaps he prepares student for maths Olympiads so that the confidence uh, can be uh, boosted and they excel in complex subject like maths. तो यहाँ पर जो है वो छात्रों को जो है ओलंपियाड के लिए तैयार करते हैं, उसमें आत्मविश्वास की जो है बढ़ोतरी करते हैं इसके द्वारा, और जो है वो जो है कॉम्प्लेक्स सब्जेक्ट जो जटिल सब्जेक्ट हैं जैसे मैथमेटिक्स, इनके लिए भी जो है वो बूस्ट करते हैं। Under his guidance many students have won prize in math Olympiads and even I have scored highest marks securing the first position in मैं इन मैनी मैथ कंपटीशंस। और उन्हीं की वजह से जो है, अ, मैंने भी जो है प्रथम उस, अ, पुरस्कार भी पाया है, उच्च अंक भी पाए हैं और जो है मैथ में कई कंपटीशंस में जो है अच्छा, अच्छे जो है स्थान को भी प्राप्त किया है। He is an asset to our school and he has played a massive role in improving all over, uh, overall image of our school, including co-curricular activities and academic aspect. We students are, uh, fortunate to have him. तो यहाँ पर जो है सिंपली लिखा है कि वो जो है हमारे लिए एक एसेट है। मतलब एसेट का मतलब होता है कि जैसे कि मतलब एक संपत्ति है, ठीक है ना, एक, एक तरह से जो है हमारे लिए जो है बहुत ही महत्वपूर्ण। एसेट मतलब होता है एक संपत्ति। मैं जैसे आपका, आपके पिता या आपकी माता बोलते हैं कि मेरा बेटा मेरे लिए एसेट है, तो एसेट मतलब संपत्ति है ना, मतलब एक तरह से एक कुछ है, बहुत ही अच्छी चीज़ है। तो he is an asset in our school, तो ये जो है हमारे स्कूल में जो है एक संपत्ति है और जो है he has played a massive role in improving all over image of our school in, तो ये जो है हमारे स्कूल की संपत्ति होने के साथ साथ में जो है हमारे स्कूल का जो है क्या करते हैं, इमेज जो है ऑल ओवर जो है अगल बगल के स्कूलों में भी जो है, अ, को करिकुलर, अ, को करिकुलर एक्टिविटीज़ और एकेडमिक एस्पेक्ट में भी जो है, जो है ये, अ, उनको बढ़ाते हैं। और student are fortunate to have him, और जो है, अ, छात्र जो है उनको अपने साथ पा करके अपने आप को भा-, भाग्यशाली जो है समझते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है इस तरह से आप लिख सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि सारी चीज़ें मैंने आपको बताया, सारी चीज़ें लिखने की ज़रूरत नहीं है, जितना याद होता है उतना लिखिए, नंबर नहीं कटेंगे, चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन लिखना सही सही है। उसके बाद में आपको तेईसवां क्वेश्चन है, एक स्टोरी लिखनी है जो यहाँ पे आउटलाइन दिया गया है ना, इसके द्वारा। इस आउटलाइन में क्या बोला गया है कि एक रूपरेखा दे रखी है, एक लायन है, फिर स्लीपिंग अंडर ट्री था, एक माउस आया, स्टार्ट जंपिंग, अ, लायन के बॉडी पे जंप करने लग गया, वाक्स अप, अ, वैक्स अप जो लायन है वो जग गया, कैचेस गेट एंग्री और जो है गुस्सा हो गया। यहाँ पर सब कुछ जो है आप देख रहे हो। इस तरह का जो है ये स्टोरी आपने पढ़ी है, तो यहाँ पर जो है वही चीज़ आपको लिखनी है कि यहाँ पर जो है once upon a time in a jungle a mouse was roaming in the jungle, यानी कि जो है एक बार जंगल में एक चूहा जो है जंगल घूम रहा था। Then he then sees a lion sleeping under a tree, और जब, अ, मतलब घूमते घूमते उसने जो है एक पेड़ के नीचे शेर को सोता हुआ देखा। Just to have a little bit of fun he started teasing the lion by moving around him, और जो है उसने थोड़ा मस्ती करने के लिए शेर के चारों ओर वो घूमने लगा। और after couple of minutes he decided to start jumping, uh, on the lion, ठीक है, यहाँ पे I am the lion नहीं है तो jumping on the lion, on कर देना इसको, ठीक है, तो इसको करेक्ट कर लेना ऑन the lion. तो उसने कुछ ही समय बाद में जो है शेर के ऊपर जो है कूदना शुरू कर दिया। The lion then wakes up angrily and bursted on the mouse, जो है कि, अ, शेर जो है गुस्से से उठा और चूहे पर जो है वो फूट पड़ा, ठीक है। और he catches the mouse and tells him that he is going to kill him for causing such a headache to him. और जो है उसने उसको माउस को पकड़ लिया, चूहे को पकड़ लिया और उसने कहा कि मैं तुम्हें मार दूँगा, तुमने जो ये काम किया है मेरे सिर में दर्द कर दिया है। और the mouse begs for mercy, यानी कि जो है मर्सी मतलब होता है कि जो है दया, तो दया के लिए by saying that he has a family to look after, उसने दया के लिए जो है माउस ने उसके सामने हाथ जोड़े और बोला कि मेरा परिवार है जिसकी मुझे देखभाल करनी है। The lion being wise and noble leaves the mouse, और जो है आ, कह सकते हैं कि शेर जो है बुद्धिमान और नेक होने के कारण जो है चूहे को छोड़ देता है। और फिर जो है इसके बाद एक पैराग्राफ और लिखना है क्योंकि हमें पूरा इसको बनाना है। तो a few days later a hunter catches the lion in trap nets him up, और जो है कुछ दिनों बाद में जो है एक शिकारी जंगल में शेर को जो है जाल में फंसा देता है और उसको पकड़ लेता है। The lion being helpless roars for the help, और जो है लाचार जो है शेर ये मदद के लिए दहाड़ता रहता है उसमें फंस करके। और the mouse being nearby hears the roar and just to took what's happening he arrives at the place. और जो है माउस जो है इस आवाज़ को, इस रोर को जो है सुनता है, उसके दहाड़ को सुनता है और सिर्फ ये देखने के लिए कि क्या हो रहा है वो उस स्थान पे जाता है। Remembering his mercy the mouse cuts the net, और जो है चूहे को उसकी वो दयालुता याद आती है और जिसकी वजह से वो नेट को काट देता है। The lion from the clutches of the hunter, जो है लॉयन जो है उसके चंगुल से जो है छुटकारा पा लेता है और जो है both of them happily become good friends of each other, और दोनों के दोनों जो है एक दूसरे के अच्छे दोस्त बन जाते हैं और जंगल में चले जाते हैं। तो इस तरह से जो है इस कहानी को आपको लिखना था। बहुत आसान सा कहानी है और इस तरह की कहानी आपको देखने को मिल सकती है आपके Exam Paper में, इसको ज़रूर ध्यान से पढ़ लेना। यहाँ पर जो है एक सेंटेंस जो कुछ दिए गए हैं, इनको जो है ये, ये सेंटेंस जो है ये कुछ कहानी का जो है वाक्यांश है, यानी कि एक कहानी है उसके वर्ड्स हैं लेकिन आगे पीछे वर्ड है, यानी कि ऊपर नीचे दे दिया कि पहला कौन सा आएगा दूसरा कौन सा आएगा, यहाँ पे मिला के दिया हुआ है, तो ऊपर नीचे किया हुआ है। आपको जो है इसको सही टाइम मतलब सही रूप में जो है व्यवस्थित करना कि पहला नंबर पे कौन सा आएगा दूसरे नंबर पे कौन सा आएगा। तो हम उठाते हैं तो यहाँ पर जो तीसरा नंबर है ये पहले आएगा, once upon a time there was a crow, तो पहला ऑप्शन आ गया थर्ड वाला, तो once upon a time there was a crow. इसी तरह आपको लिखना है आंसर में, फर्स्ट आंसर जो आंसर में थर्ड ऑप्शन लिखोगे और उसका सामने जो है ये लिख दोगे कि एक समय की बात है, एक जो है कौवा था। उसके बाद दूसरा क्या लिखोगे आप, कौवा बहुत प्यासा था, तो the crow was very thirsty, तो यहाँ पर जो पहली लाइन ये वाली आ जाएगी उसके बाद में, तो वो जो कौवा था वो बहुत प्यासा था। It flew here and there in search of water, जो है ये जो है पानी की तलाश में यहाँ वहाँ उड़ रहा था। और there was a pot under a tree, और एक पेड़ के नीचे जो है उसको एक जो है पॉट दिखा, या फिर बोल सकते हैं कि एक घड़ा दिखा, ठीक है। और There was some water in the pot और वहाँ पर जो है उस पोट में थोड़ा सा पानी था। बस तो इस, हमें इस कहानी को पूरा नहीं करना है, क्योंकि इसने बोला है कि ये पाँचों का लाइनों को जो है अरेंज करना है कि पहले कौन सा आएगा, दूसरा कौन सा आएगा। तो पहले पे तीन नंबर आएगा, उसके बाद पहला नंबर आ जाएगा, उसके बाद में आपका चौथा नंबर जो है ये वाला आ जाएगा, उसके बाद में फिर दूसरा नंबर आ जाएगा, उसके बाद में आपका पाँचवा पाँचवें की जगह ही रहेगा। तो यहाँ पे ऊपर वाले चारों को ही बदलने हैं। तो चारों को बदलोगे तो आपका तीन, एक, चार, दो और फिर पाँचवा वहीं है तो आ जाएगा। कभी कभी पांचवा कुछ भी दे सकता है, पांचवा भी पहला हो सकता है। तो ये तो पढ़ने के बाद ही लाइन को आपको पता चलेगी। तो मैं सोचता हूँ कि आपने जो अभी इंग्लिश सब्जेक्ट समझा, अगर ध्यान ध्यान से समझा है, अच्छे से समझा है तो आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। तो ये मॉडल पेपर वन है। इसी तरह से और भी मॉडल पेपर्स जो है हम आपके लिए डाल देंगे। एक दो मॉडल पेपर जो आप डा, डाले जाएँगे उनको पढ़ लेते हो तो आपको इंग्लिश की टेंशन नहीं लेनी है, एग्जाम एकदम मस्त जाने वाला है आपका। तो आशा करता हूँ इस वीडियो को अपने दोस्तों को जरूर शेयर करोगे। Thank you very much, have a good day और best of luck for your examinations. बने रहिए इस चैनल के साथ में। इस चैनल से जो पढ़ा है वो मेरिट तक गया है, तो ये चीज़ आपके ऊपर डिपेंड है कि आप पढ़ रहे हैं या फिर नहीं। क्यों दूसरे चैनलों की तरह नहीं है कि हम आपको पूरे तरह से समझाएं ना, हम पूरा समझाएंगे, उसके बाद ही हमारे को विश्वास है कि आप लोग अच्छा पढ़ोगे और अच्छा रिजल्ट आपका आएगा। Thank you very much, have a good day.